नमस्का दश्कों यूटूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है आज में वीडियो लेकर आई हूँ कन्या लगन वा कन्या राशी के जातकों के लिए मारगी शनी का फल शनी महराज 23 मई 2021 को वक्री हुए और वो 10 अक्टूबर 2021 तक वक्री रहे अब 11 अक्टूबर 2021 से शनी महराज मारगी होने जा रहे हैं शनी महराज के मारगी होने का प्रभाब कन्या लगन वा कन्या राशी के जातकों पर क्या पड़ेगा इस वीडियो में हम इसी बात का विचार करेंगे शनी महराज एक धीमी गती के ग्रह है जो एक राशी को धाई वर्ष में पार करते हैं इसी कारण शनी महराज को शनेचर भी कहा जाता है जो धीरे धीरे शने शने चलता है शनी महराज का धीमी गती से चलने का आरथ है कि शनी महराज देरी के परतीक है यानि कुंड़ी में अगर कहीं भी शनी महराज का प्रभाव होगा किसी भी भाव पर तो उस भाव से जुड़े काम जो हैं लेट हो जाएंगे शनी आपके पंचम में होंगे और अगर पंचम में होंगे और अब किसी पाव धर है कि रिष्टी से पीड़ीत है तो या तो संतान नहीं होगी या फिर संतान होने में बहुत अदिक देरी हो जाएगी सब्तम में शनी है तो विवा में देरी भागे भाब में शनी है तो भागे उदे होने में देरी दशम भाब में शनी है तो कैरियर में सेटलमेंट लेट होगा तो इस तरीके से शनी जिस भाब से समंद रखते हैं उस भाब से जुड़े काम को लेट कर देते हैं यही प्रभाव शनी की दिष्टियों का भी है कि शनी की दिष्टि जिस भाव पर पड़ेगी वो भाव से जोड़ा काम लेट हो जाएगा शनी की दिष्टि अगर सक्तम भाव पर पड़ेगी तो विवा लेट हो जाएगा पंचम भाव पर पड़ेगी तो संताल लेट हो कि एक ग्रह के वक्री होने से उसे चेश्टावल मिलता है चेश्टावल मिलने से ग्रह जो है बली हो जाता है कहते हैं शुब ग्रह जब वक्री होता है तो उसका पापत वो बढ़ जाता है यानि पाप ग्रह अगर वक्री होता है तो उसके नेगटिविटी बढ़ जाती है इस शनी माराज गोचर में जिन भावों को देख रहे हैं उनसे जुड़ा फलवी लेट आएगा। और 11 अक्टूबर 2021 के बाद उनसे जुड़ा काम ही तेजी से होगा हम पहले विचार करें कि शनी माराज कन्या लगन वा राशी में किस भाब के सौमी बनते हैं शनी माराज की एक राशी पंचम भाब में आती है मकर राशी और इस समय शनी माराज मकर राशी में इंगोचर कर रहे हैं और उनकी एक राशी आती है कुम राशी छटे भाब में यहीं शनी माराज पंचम भाब के और छटे भाब के सामी बनते हैं शनी माराज की 25 भाव से आपके लाब भाव पर जिष्टी थी। जो regular income का भार होता है आपके सब्त म भाव पर तीसरी दिष्टी थी जो भिवा का दमपत्य सुक का भाव होता है और दशम जिष्टी आपके धनट संपत्ति के भाव पर ती। यानि शनी माराज पंचम में रहकर आपके सब्टम एक अधश और धन भाप को प्रवावित कर रहे थे, तो इन से जुड़े सारे भाप प्रवावित हो रहे थी, अब शनी वक्री हो गए, शनी वक्री होए और वो शनी पंचमेश हैं, अगर हम धन का विचार करते हैं, तो धन भावो में से तीन भावो पर शनी का संभन था शनी पंचम में बैठे थे एकदश को देख रहे थी और धनवाब पर उनकी दिश्टी थी यह वकरी शनी ने पंच में शोकर लाइब हाब को भी प्रभावित किया जिससे धन से जुड़े मामलों में परिशानी आरही थी धन हमा जैसा विपार करते हैं जिसमे समय समय पर सोधे करते हैं वो हमारे रोके होज़ सोधे होनी की संभाबना बनेगी पंचम भाप से अचानक धन प्रापती का विचार करते हैं क्योंकि जुखा अगला अप्सक्रत गोगिए लोगे उनमें भी बडोत्री होगी तो इस प्रकार से शनी का मारगी होना कन्या लगनवा राशी के लिए धन के एसाब से बहुत अधिक शुब रहेगा पंचम वाम से विचार करते हैं संतान अगर पंचमेश वक्री था तो ये तो तह है कि संतान से जुड़ी कोई न कोई चिंता आपको परिशान कर रहे थी तो संतान से जुड़ी आपकी चिंता दूर होगी विदार्ति वर्क, जो 15 बक्री था तो विदार्ति वर्क की जो पढ़ाई में बादा आ रही थी, वो पढ़ाई की बादा दूर होगी, विदार्तियों के लिए पढ़ाई की अपसर खुलेंगे प्रेम समंदों में जो तनाव या गलत फैमी थी वो पर सब दूर होगी उसके भी आपस में मदूरता आएगी समंद में और अगर हम बात करें तो पंचम मा में शनी गोचर कर रहे थे और उनकी सब्तम पर दिश्टी थी शनी की तीसरी दिश्टी सब्तम भाब पर चल रही थी जिसके कारण विवात यह होने में रुकावट आ रही थी तो उसकी भी संबाबना बढ़ेगी अब आपका रिष्टा त दामपत्य सुख का विचार भी सब्तम भाब से करते हैं वक्री शनी की दिश्टी जो है सब्तम भाब पर थी तो जिसके कारण दामपत्य जीवन में किसी पगार का तनागया गलत थेमी थी उससे आपको निजात मिलेगा शनी की दिश्टी एकदश भाब पे थी और वक्री शनी की जिससे मित्रों से सयोग नहीं मिल रहा था तो मित्रों से सयोग मिलना शुरू हो जाएगा तो ओवराल शनी के मारगी होने से हमारे काम की जो है बाधायें दूर होगी शनी पंचम होने के साथ साथ छटे भाब के भी सौमी है तो छटा भाब होता है रिंड रोग शत चटे भाब का स्वामी जब शष्टेश वक्री होता है तो हैल्थ से जूडी प्रब्लम आती है स्वास्ते में कोई परिशानी आती है तो स्वास्ते की परिशानी दूर होगी और हम कोट केसी का विचार भी चटे भाब से करते हैं चटे भाब का स्वामी जो है वक्री से मारग और शनी जो है पंचम के संग शस्टेश भी है जिसके कारण कुटुम में किसी प्रकार का व्याव दिवाद हो रहा था लेकिन अब 11 अक्टूबर से कुटुम में सुक्षान्ती होगी सदस्यों में आप असमी समन्जस्य बढ़ेगा शनी पंचम में वक्री थे जिसे चौते वाप से भी एफेक्ट दे रहे थे जिसे चौते वाप से एफेक्ट देने से चौता वाव हमारा मन का होता है मन में हमारी बेचैनी थी मन में चिंता परिशानी थी तो अब शनी मारगी हो गए तो चौते भाब से समन धट गया तो मन की चिंता परिशानी दूर होगी चौते भाब से माता का विचार करते हैं शनी का प्रभाव होने से चौते भाब से माता के स्वास्ते में किसी पगार की टेंचन थी तो माता के स्वास्ते में सुधार होगा माता की तब जो पहले से खराब चल रही थी वो ठीक होगी साथी शनी की दिष्टी एकदश भाव पे थी जो हमारा इच्छा पूर्ती का भाव है तो हमारी इच्छाओं की पूर्ती हो प्रेम समंदों में मदूरता आएगी विवा का रिष्टा तैया हो सकता है दामपत्य जीवन में तनाव गलत फैमी दूर होगी और आपको मित्रों से और भाई बंदों से सवयोग मिलेगी तो 11 अक्टूबर से कन्या लगनवा कन्या राशी के काम जो पंचिमेश और में उसतेशनी के वक्री होने से धमे कामों च्छी तेज होगी और आपके रुके में काम तेजी से होगी अगर आपका किशी कारे से संबने सोधा होना था तो वो सोधा होने की भी समामना बढ़ जाएगी क्योंकि जो धन आने के मारक का स्वामी था वो अपनी वक्री अवस्ता में था जिसके कारण धन आने में रुकावट आ रही थी तो वो रुकावट अब आपकी दूर होगी और आपके पास धना आने के अपसर बनेंगे तो दर्शको यह मेरा वीडियो था आपको कैसा लगा प्लीस कमंट बक्स में कमंट करके बताईएगा इसके साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं आपने मेरे चैनल अभी तरह सब्क्राइब नहीं क्या तो किर्पा मेरे चैनल सब्क्राइब कर दे साथ ही वे लैकन को भी दबा दे जिससे जब भी मैं अपने वीडियो प्लोट करूँ उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरे वीडियो देख सके इसके साथ ही नमस्का अदश्कों जैमाता दी